मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट वन वीडियो इस चैप्टर का। पार्ट वन वीडियो में आज हम लोग चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं रैखिक समीकरणों के निकाय का हल, यानी कि solution of system of linear equation. जैसा कि हमने रैखिक समीकरण के बारे में क्लास नाइन्थ में भी पढ़ा हुआ है, क्लास टेंथ में भी पढ़ा हुआ है, तो हमने देखा था कि दो चर वाला दो चर वाला रैखिक समीकरण समीकरण युग्म के बारे में हम लोग जानते थे, क्लास टेंथ में पढ़ते थे, तो उसे हम लोग लिखते थे A one X B one Y बराबर में सी वन, दूसरा A two X B two Y बराबर में सी टू। तो यहाँ A one B one C one A two B two C two ये सब क्या है, तो यहाँ पे ये कांस्टेंट है, है ना, या फिर यूँ कहे तो रियल नंबर है, और A one B one A two B two कभी भी जीरो के बराबर नहीं होगा। तो यहाँ लिख सकते हैं जहाँ A one B one C one A two B two C two belongs to R and A one B one A two B two not equal to zero, है ना, ये जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, तब इसे हम लोग दो चर वाला रैखिक समीकरण युग्म कहते थे। ठीक है, उसी तरह से हम लोग तीन चर वाले रैखिक समीकरण युग्म के बारे में भी क्लास टेंथ में देखे हैं, सभी बुक में नहीं देखे हैं, आर डी शर्मा के बुक में देखे हैं ना, तीन चर वाला रैखिक समीकरण। तो उसमें हम लोग क्या करते थे, तीन समीकरण लेते थे तीन चर वाले में, दो चर वाले में दो लेने होते हैं, क्योंकि दो समीकरण होंगे तभी हम लोग उसके हल निकाल पाते थे। तो हमने इसके बारे में यह भी देखा था कि दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म का जब हम लोग हल करते हैं तो इसके कभी-कभी एक हल यानी कि अद्वितीय हल भी हो जाता था, है ना, एक हल यानी कि अद्वितीय हल भी होता था, है ना। और दूसरा केस ऐसे भी हो जाता था कि कोई हल नहीं होता था, कभी-कभी कोई हल नहीं, कभी-कभी हम इसके अनेक हल भी देखते थे, अनेक हल या अनगिनत हल इसके देखते थे। तो अलग-अलग कंडीशन पर यह निर्भर करता था। अब जब एक हल हो या अनेक हल हो, इन दोनों स्थितियों में हम लोग कहते थे कि यह रैखिक समीकरण युग्म संगत है, ठीक है, और जब उसका कोई हल नहीं होता था तब उसे हम लोग असंगत कहते थे। तो ये चीज आपको ध्यान रखना होगा संगत असंगत के बारे में। तो संगत कब कहा जाता है, जब उसका कोई हल हो तब, यानी कि एक हल हो या अनेक हल हो, दोनों कंडीशन में आपके समीकरण जो होते हैं वह संगत कहलाते हैं, और जब कोई हल नहीं होता है तब असंगत कहलाते हैं। चलिए, तो इस चैप्टर में हम लोग दो चर और तीन चर वाले रैखिक समीकरणों को हल करने की विधि के बारे में जानेंगे। हम लोग यहाँ आव्यूह और डिटर्मिनेंट का प्रयोग करके, ठीक है, आव्यूह और सारणी का प्रयोग करके इस चैप्टर में हम लोग एक्स वाई इनके चरों का मान निकालना सीखेंगे। तो यार ये तो बच्चों वाली बात हो गई ना, ये दो चर वाले तीन चर वाले रैखिक समीकरण के बारे में, ठीक है। तो ये हम लोग जूनियर क्लासेस में पढ़ चुके हैं। अब आइए हम लोग अपने Class 12th के स्टैंडर्ड के हिसाब से बात करते हैं। चलिए तो अब हम लोग बात करते हैं रैखिक समीकरण निकाय के बारे में, यानी कि System of linear equation. अभी हमने देखा था कि दो चर वाला जब रैखिक समीकरण ले रहे हैं तो वहां युग्म में ले रहे हैं, दो जोड़े में, मतलब कि जितने चर हैं उतने समीकरण आपको लेना पड़ रहा है, ठीक है। जितने चर हैं उतने समीकरण आपको लेना पड़ रहा है, तभी आप उसके हल के बारे में बात कर पाएंगे। तो यहाँ पे हम लोग मान लेते हैं, माना माना एन चरों एन चरों x one, x two, x three, मान लेते हैं ये चर है x one, x two, x three, कहां तक, एक्स एन में कितने समीकरण लेने होंगे, तो जब चर एन है तो एन रैखिक समीकरण भी लेने होंगे। एन रैखिक समीकरण, एन रैखिक समीकरणों समीकरणों के एन रैखिक समीकरणों के निम्नलिखित रूप हैं, निम्नलिखित रूप हैं, निम्नलिखित रूप हैं, ये हम लोग मान लेते हैं। यहाँ पे हम लोग इस तरह से इसको दिखा देते हैं। चलिए हम लोग मान लेते हैं, देखिए चर कितने हैं आपके, एक्स वन एक्स टू कहाँ तक, एक्स एन तक चर है, ठीक है। तो आपको एन समीकरण भी लेना होगा, एन रैखिक समीकरण भी लेना होगा, तभी ना उसके बारे में विचार कर पाइएगा। चलिए तो हम लोग समीकरण को ऐसे दिखाते हैं, हम लोग अपने डिटर्मिन मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट के तरीके से लेकर चलेंगे। ए ग्यारह एक्स वन प्लस ए बारह x two dot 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 A one n x n बराबर में यहाँ जो है हम कांस्टेंट ले लेते हैं, कुछ भी ले लो यार, मान लो बी वन ले लेते हैं, ठीक है। तो यह यह जो समीकरण देख रहे हैं ये क्या है, एन चर वाला एक रैखिक समीकरण है। देखिए x one x two x three dot dot कहाँ तक, एक्स एन तक यहाँ चर है, और ये ए ग्यारह ए बारह ए तेरह ए वन एन ये सब क्या है, और ये बी वन क्या है, ये सब कांस्टेंट है, रियल नंबर है, समझ गए। और यहाँ ए ग्यारह ए बारह ए तेरह डॉट डॉट का ए वन एन ये जीरो के इक्वल में नहीं है, ये भी ध्यान में रखना है। चलिए अब यहाँ देखो ए ट्वेंटी वन एक्स वन, दूसरा समीकरण लेते हैं, A twenty two x two dot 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 A two n x n बराबर में ले लेते हैं कांस्टेंट बी टू। तो यह दूसरा एन चर वाला एक रैखिक समीकरण है। रैखिक है क्योंकि इसके घात में एक है, समझ रहे हैं ना। चलिए उसी तरह से अगर आगे यहाँ बढ़ोगे तो A n one x one है ना, फिर इसी इसी में आगे यहाँ पे बढ़ते जाओ, ऐसे बहुत सारे समीकरण हो सकते हैं ना यार। तो यहाँ फिर plus A n two x two कहाँ तक आ जाएगा, तो A n n एक्स एन बराबर में बी एन, ठीक है। तो यह इस प्रकार से यहाँ पे हम लोग कितने समीकरण ले लिए हैं, तो यहाँ पे एन समीकरण ले लिए हैं। देखिए बीच में अभी बहुत सारे हैं, ए थ्री वन लिखोगे, ए थ्री टू लिखोगे, है ना, आगे चल के बढ़ोगे ना ऐसे, उसी तरह से A four one X one, A four two X two dot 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 ऐसे ही। तो ऐसे टोटल कितने हैं, एन रैखिक समीकरण है जिसमें एन चर है, ठीक है। अब देखो इसके सिस्टम के बारे में समझो। यहाँ जो चरों के गुणांक दिए जाते हैं, यानी x one, x two, x three, जिनके गुणांक जो हैं इनको हम लोग ए मान लेते हैं, उनको ए मानकर एक यहाँ पे हम लोग मैट्रिक्स दिखा देते हैं इस तरह से। इनके चरों को इनके हर एक चरों के गुणांक को लेकर, यानी ए ग्यारह, ए बारह, ए वन एन, है ना, ए इक्कीस, ए बाईस, ए टू एन, ऐसे ही आगे बढ़ेगा A N one, A N two, A N N, ये एक वर्ग अभी होगा, वर्ग अभी होगा ना। चलिए तो ध्यान रखना, हमें क्या करना होगा, जो समीकरण दिए गए होंगे उनके साथ जो उन, उसमें जो चर होंगे, चरों के गुणांक को एक रूप में इस तरह से मानना होगा, और चर को और चर को x मान लेंगे और उसको एक कॉलम मैट्रिक्स में सजाएंगे चर को। तो इसमें चर कितने हैं, x1 है, x2 है, कहां तक है, xn तक है, तो यहां रखेंगे x1, x2, dot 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 कहां तक लेके गए हैं, xn तक, ठीक है। और जो इक्वल में जो कांस्टेंट होंगे ना उसको हम लोग यहाँ b मानेंगे, इक्वल में जो कांस्टेंट होंगे उसको क्या मानेंगे, b मानेंगे। देखो तो यहाँ पे क्या लिख दोगे, b one, b two, dot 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 कहां तक, बी एन तक। अब इसके अनुसार यहाँ पे इस समीकरण के अनुसार ऐसे तो लिख दिए, तो यहाँ हम लोग एक चीज देख सकते हैं, यहाँ पे a into x, a into x बराबर में b हो जाएगा। क्यों हो जाएगा देख लो, आप अगर इसमें इससे इंटू करते हो तो देखो पहले रो में पहले कॉलम से मैट्रिक्स गुना करोगे तो ए ग्यारह एक्स वन ये आएगा, प्लस ए बारह एक्स टू ये आएगा, dot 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 A one N X N ये आएगा, और बराबर में यह बी वन हो जाएगा ना। तो देख रहे हैं ना, यह समीकरण तैयार हो जाएगा। अगर इसमें इससे गुना करके ये बराबर में ये कर दोगे तो यही समीकरण तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से ही आपको हमेशा क्वेश्चन में मानकर चलना है, ठीक है। इस चीज को हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं दो चर वाला रैखिक समीकरण। मान लो two x plus three y बराबर में फाइव और three x plus two y बराबर में इलेवन दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपको बता दे तो यहाँ लिखेंगे लेट ए इक्वल टू क्या मानना होगा जी, तो ए इक्वल टू होगा टू थ्री थ्री टू, ठीक है, इनके गुणांक को।
और x क्या मानेंगे, तो इसमें जो चर दिए गए हैं तो दो चर हैं x और y। अच्छा, और कांस्टेंट जो होगा इक्वल में उसको b मान लेंगे, वो क्या है फाइव और इलेवन, समझ गए ना। तो इसी तरह से, और इसको कैसे दिखा सकते हैं, a x equal to b द्वारा, a x equal to b द्वारा। मैं अभी लिखने का रूप बता रहा हूं आपको कैसे लिखना है, यह बस तरीका समझा रहा हूं। अभी क्वेश्चन बनाना हम लोग नहीं सीख रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता है कि अब समीकरण से आप ये लिखना सीख गए, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से लिख लोगे। जो चर दिए होंगे उनके गुणांक को इस तरह से सजा लो, उसको एक मैट्रिक्स ए मान लो, और जो चर दिए होंगे उनको एक्स मान लेंगे, और जो कांस्टेंट होंगे इक्वल में सिर्फ कांस्टेंट, उनको हम लोग यहाँ बी मान लेंगे, और ए एक्स बराबर बी वहां दर्शा सकते हैं। इस तरह से लिख सकते हैं ना। चलिए अब इसके बाद देखो एक महत्वपूर्ण बात जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको एकदम मन में आपको बिठा लेना है। यहाँ जो b दिया है, ये b का जो वैल्यू यहाँ पे b1, b2, b3, ये जो bn तक गया है, ये अगर हर एक जीरो हो, यानी यदि यहाँ लिख सकते हैं कि यदि b1, b2, b3 ये सारे क्या हो, bn तक जो दिए गए हैं ये सब क्या हो, जीरो के इक्वल हो। कहने का मतलब कि समीकरण में कांस्टेंट जो बराबर में जो कांस्टेंट दिए होंगे वो हर एक क्या हो, जीरो हो, तो तो समीकरण निकाय जो समीकरण होता है वह क्या कहलाता है, तो समघात समघात रैखिक समीकरण निकाय कहलाता है। समघात रैखिक समीकरण निकाय कहलाता है। यानी कि समघात का मतलब होता है होमोजीनियस, यहां पे लिख सकते हैं होमोजीनियस, समघात का मतलब होता है होमोजीनियस, होमोजीनियस लीनियर इक्वेशन, ठीक है, समघात रैखिक समीकरण यानी कि होमोजीनियस लीनियर इक्वेशन कहलाएगा। और यदि, ये याद रखना ये पॉइंट एकदम, यदि यदि b1 b2 b3 dot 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 जो bn दिया है में से कम से कम कम से कम एक अशून्य हो, अशून्य हो मतलब कि शून्य को छोड़ के कुछ और हो, अशून्य हो, तो तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, असमघात। तो समीकरण असमघात असमघात रैखिक समीकरण निकाय कहलाता है।
असमघात रैखिक समीकरण निकाय कहलाता है। यानी कि इसको क्या कहेंगे, non homogeneous, non homo, non homogeneous, non homogeneous linear equation कहेंगे। ध्यान रखना, ठीक है। कहने का मतलब है कि अगर मान लो ऐसे दिया हो two x plus three y बराबर zero, seven x plus y बराबर जीरो, तो इस तरह का जो समीकरण निकाय होगा, क्योंकि यहाँ देख रहे हैं बी वन और बी टू, ये जो कांस्टेंट दिए गए हैं ये जीरो हैं, ये जो कांस्टेंट दिए गए हैं यह जीरो है, दोनों में प्रत्येक जीरो है, इसलिए इसे कहेंगे होमोजीनियस लीनियर इक्वेशन। ये कैसा लीनियर इक्वेशन है, होमोजीनियस। अगर इन दोनों में से कोई एक भी, अगर मान लो हम लिख दें seven x plus three y बराबर में टेन और एक्स माइनस वाई बराबर जीरो, तो यह समीकरण अब क्या कहलाएगा, तो इसे नॉन होमोजीनियस कहेंगे, ठीक है। अगर दोनों में से कोई एक भी, यहाँ ये जो दो चर वाला रैखिक, ऐसा नहीं है कि दो ही चर में देखना है, तीन चर वाला भी रैखिक समीकरण हो सकता है। मान लो आपके पास दिया हो four x plus three y minus z बराबर zero, three x plus seven y minus z बराबर जीरो और two x plus seven y minus eight z बराबर टू, कुछ दे दे इस तरह से, तो यह समीकरण निकाय नॉन होमोजीनियस कहलाएगा। यह नॉन होमोजीनियस है, क्यों? क्योंकि तीनों में, तीनों कांस्टेंट में से यहाँ कोई, बोला था ना अभी मैंने यहाँ पे कि यहाँ जो कांस्टेंट दिए गए उसमें कम से कम अशून्य एक भी होगा ना, तब भी उसे नॉन होमोजीनियस कहेंगे। अगर यही तीनों जीरो हो जाता तब इसे होमोजीनियस कहेंगे, ठीक है। तो बराबर में जो कांस्टेंट अगर प्रत्येक जीरो हो रहा है तो वो होमोजीनियस है, और प्रत्येक जीरो नहीं हो रहा है तब वो नॉन होमोजीनियस है। ये आप मन में याद रखना, एकदम याद ही रखना समघात और असमघात के बारे में, कि इसका आगे बहुत ज्यादा योगदान होने वाला है। चलिए अब हम लोग बात करेंगे, हमने तो देख लिया कि रैखिक समीकरण निकाय किस तरह से दर्शाया जाता है और इसके हल के बारे में अब बात करते हैं, समीकरण निकाय के हल के बारे में, यानी कि solution of system of linear, solution of system of equation. और ये कैसे इक्वेशन है, तो लीनियर इक्वेशन है। चलिए यहाँ पे हम लोग बात करते हैं। अच्छा, हल के बारे में बात करें तो जैसा कि हमने पिछले क्लासेस में भी पढ़ा हुआ है कि यहाँ देखिए, जैसे यहाँ पे चर x one x two x three dot dot x n तक गए हैं, तो इसका हल का मतलब वह होगा जो इसको संतुष्ट करेगा, इसको संतुष्ट करेगा। तो यहाँ हम लिख सकते हैं यदि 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 x one x two x three dot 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 कहाँ तक, एक्स एन के मानो, इसका मान मान लेते हैं कुछ हमारे पास है, मान लीजिए x one x two x three dot dot x n का मान यहाँ पे हमारे पास कुछ है, मान लेते हैं हमारे पास मान है alpha one alpha two alpha three dot dot कहाँ तक, अल्फा एन तक का का समुच्चय है, का समुच्चय जो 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 दिए जो दिए गए समीकरण निकाय को, समीकरण निकाय के, समीकरण निकाय के सभी समीकरणों को, सभी समीकरणों को संतुष्ट करता है, संतुष्ट करता है, तो तो उसे समीकरण निकाय का, समीकरण निकाय का हल कहते हैं, हल कहते हैं। कहने का मतलब यह है कि ये जितने भी समीकरण दिख रहे हैं इनमें से प्रत्येक को यदि x one x two x three dot dot x n ये जो चर दिए गए हैं इनके मान जो है alpha one alpha two alpha three alpha n तक, ये इन हरेक समीकरण को संतुष्ट कर रहा है, यानी कि x one x two x three x n के ये मान रखने पर यह समीकरण को संतुष्ट कर रहा है, तब उसका यह हल कहलाएगा। तब उसके alpha one alpha two alpha three alpha n ये क्या कहलाएंगे, इस इन समीकरणों के हल कहलाएंगे, इस समीकरण निकाय का हल कहलाएगा। ठीक है, तो ये टोटल को हम लोग यहाँ समीकरण निकाय के नाम से समझ रहे हैं, समझ गए ना। और हर एक को एक एक को समीकरण कहेंगे और ये टोटल का जो ये सिस्टम जो देख रहे हैं इसको समीकरण निकाय कहलाएगा। तो ये alpha one alpha two alpha three alpha n तक जो दिए गए हैं ये इस समीकरण का हल कहलाएंगे, इन समीकरणों का हल कहलाएंगे, इस समीकरण निकाय का हल कहलाएगा। तो ये कब होगा पॉसिबल, जब ये संगत होंगे तब, जब यह समीकरण निकाय संगत समीकरण निकाय हो तब, संगत समीकरण निकाय होंगे उसके लिए होगा, क्योंकि संगत समीकरण निकाय के ही हल होते हैं, असंगत के नहीं होते हैं। ठीक है, संगत समीकरण निकाय का मैंने बताया था ना, मतलब शुरू में बताया था कि संगत का मतलब क्या है कि वहां उसके हल का अस्तित्व है। यहाँ पे आप लिख सकते हैं, यहाँ पे चाहे तो लिख सकते हैं संगत समीकरण निकाय, निकाय क्या होता है, तो जिस जिन समीकरण निकाय का, जिन समीकरण निकाय का, निकाय के हल का अस्तित्व हो, हल का अस्तित्व हो, अस्तित्व हो, उसे संगत, संगत समीकरण निकाय कहते हैं, ठीक है, तो संगत समीकरण निकाय होने पर ही हम लोग ये चीज देख सकते हैं, क्योंकि असंगत समीकरण निकाय का कोई हल नहीं होता है, ध्यान रखना। अगर हम लोग बात करें असंगत समीकरण, असंगत समीकरण निकाय के बारे में बात करें, है ना, असंगत को हम लोग यहाँ पे ऐसे कह सकते हैं inconsistent, inconsistent system, system of equation. हाँ, इसमें क्या कह सकते हैं कि समीकरण निकाय असंगत कब कहलाता है, जब उसका कोई हल ना हो। यदि समीकरण निकाय का, निकाय का कोई हल नहीं हो, कोई हल नहीं हो तो उसे असंगत, असंगत तो उसे असंगत समीकरण निकाय कहते हैं, निकाय कहते हैं। ठीक है, अगर उसके हल एक भी हो रहा है चाहे अनेक हल हो रहा है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, एक हल हो चाहे अनेक हल हो, उसको संगत कहेंगे। और जब कोई हल ही नहीं होगा तब उसे असंगत कहते हैं, ध्यान रखना इस चीज को। चलिए तो अब हम लोग बात करेंगे रैखिक समीकरण निकाय की संगतता के बारे में, यानी कि consistency of a system of linear equation. ठीक है, तो पहला केस लेते हैं हम लोग, जब समीकरण निकाय समघात नहीं हो, यानी कि नॉन होमोजीनियस हो तब। ठीक है, कहने का मतलब असमघात समीकरण निकाय होगा तब उसके संगतता के बारे में, यानी कि वह कब संगत होगा कब असंगत होगा उसके बारे में, समझ गए ना, यानी कि कब उसके हल होंगे कब उसके हल नहीं होंगे और वो हल निकालने का तरीका क्या होगा वही सीखने वाले हैं। ठीक है, रैखिक समीकरण निकाय के संगतता का मतलब यहाँ क्या है कि वह समीकरण निकाय कब संगत होगा कब असंगत होगा उसके बारे में अभी हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो पहला हम लोग क्या केस ली है कि जब समीकरण निकाय समघात नहीं हो, समघात नहीं हो यानी कि असमघात हो तब। समघात यानी कि जैसे मान लो टू एक्स प्लस में वाई बराबर में three, seven x plus three y बराबर में टेन, इस तरह का समीकरण निकाय दिया होगा तब, क्योंकि समघात के लिए बताए थे आपको कि बराबर में जीरो होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ असमघात है, समघात नहीं है, यानी कि इन सब कंडीशन में जब क्वेश्चन दिए होंगे तब उसको कैसे हम लोग पता करेंगे कि वह संगत है असंगत है और उसके हल कितने होंगे, हल होंगे कि नहीं होंगे, इसके बारे में अभी हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तभी तो इसीलिए मैंने पहले कहा था आपको कि समघात कब होता है और कब नहीं होता है, इस चीज को आपको याद में रख, याद रखना होगा। ये चैप्टर बहुत आसान है लेकिन कंसेप्ट लेना यार जरूरी है। हम बैठ जाएं चार क्वेश्चन बना लें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। वो क्वेश्चन बना लोगे, समझ में नहीं आएगा भैया इसके सिस्टम के बारे में। तो सिस्टम को जानना जरूरी है, तरीके को जानना जरूरी है, कंसेप्ट को जानना जरूरी है, और वो कंसेप्ट मैं ही आपको देने वाला हूँ। तो ध्यान से देखेंगे। तो पहला देखिए, पहला प्रमेय के रूप में ही दिया गया है, यदि a not equal to zero, a का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो के बराबर ना हो तो समीकरण निकाय संगत होता है, संगत होता है। यहाँ a का मतलब आपको पता ही है, ठीक है, और b और x इन सब का भी मतलब पता है। जैसे आपको यहाँ पे बता दें, मान लो समीकरण टू एक्स प्लस वाई बराबर यहाँ पे दिया है थ्री और seven x plus three y बराबर यहाँ पे दिया है दस। तो यहाँ जो x के गुणांक है उनसे बना हुआ जो आव्यूह होगा वह a से निरूपित हो रहा है। ये कांस्टेंट जो है इनसे बना हुआ एक कॉलम मैट्रिक्स बी से निरूपित हो रहा है, और ये चर जो है x और y यह कैसे निरूपित हो रहा है, वो x, x आव्यूह से निरूपित हो रहा है। ये सब आपको पहले से ही पता है, मैंने बता दिया है, तो इसको ध्यान में रखना है हमेशा। तो यहाँ लिखा है कि यदि a का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो के बराबर नहीं हो तो समीकरण निकाय संगत होता है तथा इसका अद्वितीय हल होता है। इसका कितना हल होता है, अद्वितीय हल होता है। ये भी ध्यान रखना होगा कि जब समघात समीकरण नहीं हो, समीकरण निकाय समघात नहीं हो, यानी कि ऐसे कंडीशन हो तभी के लिए बात हो रही है। यदि a जीरो के इक्वल ना हो तो यहाँ अगर a की वैल्यू की बात करेंगे तो यहाँ a की वैल्यू आप डायरेक्ट बताओ तो क्या होगा, तीन दूना छः और सात एकम सात, जीरो के बराबर नहीं है। तो इस समीकरण निकाय का क्या होगा, तो अद्वितीय हल होगा, ऐसे ही पता चल रहा है, जो x बराबर a इनवर्स b द्वारा प्राप्त होगा, जो x बराबर a इनवर्स b द्वारा प्राप्त कर सकते हैं उस किसके, x और y के वैल्यू को, ठीक है। इस चर इसके हल को हम लोग x बराबर a इनवर्स b से प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। चूंकि आपके पास दिया हुआ है कि a का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो के बराबर नहीं है, तो अगर a का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो के बराबर नहीं है तो यह लिख सकते हैं कि a इनवर्स का अस्तित्व है, a इनवर्स का अस्तित्व है, तभी ना a, a का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो के बराबर नहीं है, तभी ना a इनवर्स का अस्तित्व है, क्योंकि हम लोग जानते हैं a इनवर्स बराबर होता है, पिछले चैप्टर में पढ़े हैं one by determinant of A into adjoint of A, पढ़े हैं ना। तो इसका वैल्यू जीरो के इक्वल नहीं है, दैट मीन्स ए इनवर्स का अस्तित्व होगा, हम लोग पढ़े हुए हैं ना जी। अच्छा, तो इसे हम लोग कैसे लिख सकते हैं, A x equal to B, A x equal to B के रूप में लिख सकते हैं, जैसा कि हमने इसमें बताया था शुरू में ही, चैप्टर के शुरू में ही इसको इस तरीके से लिखने के लिए बताया था ना कि A x equal to B, जहां ए क्या है तो एक्स के गुणांकों से बना हुआ एक आव्यूह है, और ये एक्स क्या है, ये चर से बना हुआ एक आव्यूह है, और ये बी क्या है, ये कांस्टेंट से बना हुआ आव्यूह है, ठीक है। तो ए एक्स बराबर बी लिख सकते हैं। अच्छा, लिखेंगे ए इनवर्स से, गुणा करने पर, ए इनवर्स से गुणा करने पर, तो यहाँ से हो जाएगा ए इनवर्स ए एक्स बराबर में ए इनवर्स बी, ठीक है। अच्छा एक काम करो, यहाँ पे हम लोग नियम लगा देते हैं एसोसिएटिव लॉ, तो इसको ऐसे कर सकते हैं कि नहीं, ए इनवर्स ए इंटू में एक्स ऐसे लिख सकते हैं ना, इक्वल टू में ए इनवर्स बी। तो इनवर्स मैट्रिक्स में जब उसी मैट्रिक्स से गुना होगा तो वहां पे आइडेंटिटी मैट्रिक्स आ जाएगा और इंटू में x equal to A inverse B. तो फाइनली जब आइडेंटिटी मैट्रिक्स में किसी भी मैट्रिक्स से गुना होता है तो वही मैट्रिक्स आ जाता है, यानी कि x बराबर ए इनवर्स बी। एक्स बराबर क्या फॉर्मूला आ गया, ए इनवर्स बी। और इसी फॉर्मूले का हम लोग पूरे चैप्टर में यूज करने वाले हैं, x equal to A inverse B, किसके वैल्यू को निकालने के लिए, तो इसके हल को निकालने के लिए, ठीक है। तो यहां से हम लोग x बराबर ए इनवर्स बी द्वारा ही प्राप्त कर सकते हैं किसके, इसके हल को, मतलब जो भी आपके पास समीकरण दिया होगा, ठीक है। तो हमें यहां से क्या पता चला, तो हमने यहां देखा कि जब जब समीकरण निकाय समघात नहीं होगा, असमघात होगा, नॉन होमोजीनियस होगा, यानी कि कांस्टेंट जीरो नहीं होंगे, सारे कांस्टेंट जीरो नहीं होंगे, तब अगर यदि ए का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो के बराबर नहीं होता है तो समीकरण निकाय का अद्वितीय हल होगा, यानी कि एक हल होगा, उसके यूनिक सॉल्यूशन होंगे। यह आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अब इसके आगे का केस देखते हैं। यदि ए का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो के बराबर हो तब समीकरण निकाय का कोई हल नहीं होता है या इसके अनगिनत हल होते हैं। मतलब कि अगर ए का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो के बराबर हो जाएगा तब उसका कोई हल नहीं होता है या इसके अनगिनत हल, दोनों मतलब हो सकता है, यह भी हो सकता है और यह भी। अब ये किसके ऊपर निर्भर करता है, तो यह adjoint of A into B के ऊपर निर्भर करता है। एडजॉइंट ऑफ ए में जब बी से गुना करेंगे उसके मान के ऊपर डिपेंड करता है कि कब इसका कोई हल नहीं होगा और कब इसके अनगिनत हल होंगे। तो यदि ए का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो के बराबर हो और adjoint of A into B zero के बराबर नहीं हो, adjoint of A into B zero के बराबर नहीं है, ये जीरो क्या है, ये जीरो दर्शा रहा है शून्य अवयव को, या ऐसे कह सकते हैं ओ के बराबर नहीं हो, तो समीकरण निकाय का कोई हल नहीं होगा। यानी कि अगर ए का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो के बराबर हो और adjoint of A into B एक जीरो मैट्रिक्स के बराबर नहीं होगा तब उसका कोई हल नहीं होगा। और यदि ए का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो के बराबर हो, adjoint of A into B एक जीरो मैट्रिक्स यानी जीरो मैट्रिक्स के रूप में आए, तब समीकरण निकाय का अनंत हल होंगे। यानी यह दोनों अगर यह एक जीरो के वैल्यू जीरो के बराबर हो और यह एक जीरो मैट्रिक्स के बराबर हो, दैट मीन्स इसके अनंत हल होंगे, अनगिनत हल होंगे। और जब ये adjoint of A into B यहाँ एक जीरो मैट्रिक्स के बराबर नहीं आए लेकिन ए जीरो के बराबर हो, ए का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो के बराबर हो, तो उसका कोई हल नहीं होता है। तो ये दोनों कंडीशन आपको ध्यान में रखने होंगे।
अब चलिए हम लोग बात करेंगे हल का अद्वितीयता यानी कि यूनिकनेस ऑफ सॉल्यूशन। यानी कि जैसे अगर मान लीजिए कोई समीकरण के आप देख रहे हैं, जैसे मान लीजिए इसका अभी हम लोग देखें कि यदि ए का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो के बराबर नहीं होगा तो और इस ऐसे समीकरण निकाय के कैसे हल होते हैं, तो अद्वितीय हल होते हैं। तो ये अद्वितीय ही होता है, इसको हम लोग साबित करते हैं, ठीक है। मतलब एक से अधिक नहीं हो सकता है, अद्वितीय होता है, यूनिक होता है जब इस रूप में होगा तब। ऐसे आगे चल के हम लोग अनेक हल भी देखेंगे, लेकिन नहीं, हम लोग अभी बात करते हैं अद्वितीयता किसके लिए, कि अगर उसके अद्वितीय हल है तो वो एक से अधिक नहीं हो सकता है, यही हमें यहाँ साबित करके दिखाना है। मान लेते हैं, माना x1 तथा x2, x1 तथा x2 समीकरण निकाय के, समीकरण निकाय ax बराबर b के दो हल है, ax बराबर b के दो हल है, हम लोग मान लेते हैं दो हल है। यदि यह संभव है, यदि यह संभव है तब, यदि यह संभव है तब यह हम लोग मान लेते हैं। अच्छा, जब ये दो हल है यानी कि ए एक्स वन बराबर भी बी होगा और ए एक्स टू बराबर भी बी होगा, क्योंकि ये दोनों हल ही है। अच्छा, जब ये दोनों बी के बराबर है यानी कि दोनों आपस में बराबर हो जाएगा, यानी कि ए एक्स वन बराबर में ए एक्स टू, तो यहाँ से ए ए हट जाएगा, एक्स वन बराबर में हो जाएगा एक्स टू। अच्छा, जब एक्स वन एक्स टू के बराबर आ गया यानी कि ऊपर देखे ये दो हल हैं लेकिन ये आगे चल के बराबर हो गए, अतः कह सकते हैं ये कैंसिलेशन लॉ से हट गया है, अतः कह सकते हैं, अतः यहाँ कह सकते हैं कि हल अद्वितीय है, हल अद्वितीय है। समझ गए। चलिए चलिए अब हम लोग दूसरा केस लेते हैं कि जब समीकरण निकाय होमोजीनियस होगा तब, होमोजीनियस होगा यानी कि कांस्टेंट जो होंगे वो जीरो होंगे। जैसे मान लो टू एक्स प्लस वाई बराबर zero, four x plus three y बराबर जीरो, इस तरह का दिया गया होगा तब, यानी कि होमोजीनियस समीकरण निकाय होगा तब क्या होगा, यानी कि कांस्टेंट सिर्फ जीरो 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 हो तब। यदि a का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो के बराबर ना हो, अगर यहाँ पे बात करें तो a का डिटर्मिनेंट वैल्यू आएगा यहाँ छः माइनस चार यानी कि दो, जीरो के बराबर नहीं है, तो समीकरण निकाय का केवल शून्य हल होता है और हलों की संख्या एक होती है। अब आप इसमें कंफ्यूज नहीं होना, शून्य हल का मतलब कि यहाँ x का भी मान जीरो आएगा और y का भी मान जीरो आएगा, मतलब यहाँ ये इससे है शून्य हल मतलब कि ये नहीं सोचना कोई हल नहीं होता है। शून्य हल का मतलब है कि शून्य हल के रूप में आएगा, यानी x भी जीरो आएगा y भी जीरो आएगा, समझ रहे ना। अगर तीन चार वाला होता तो यहाँ z भी जीरो होगा, ठीक है, तीन चार वाला और तीन समीकरण भी होने चाहिए, ध्यान रखना, तीन चार वाला और तीन समीकरण भी होने चाहिए, तब उस बारे में हम बात करें कि यदि a का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो के बराबर नहीं हो तो समीकरण निकाय के केवल शून्य हल होते हैं। कब? जब वह समीकरण निकाय होमोजीनियस होगा तब, ठीक है, यानी कि शून्य हल यानी एक्स भी जीरो वाई भी जीरो। और यदि ए का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो के बराबर हो, ए का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो के बराबर हो, तो समीकरण निकाय के अशून्य हल होते हैं, अशून्य हल होते हैं और हलों की संख्या अनंत होती है। यानी कि अगर मान लो, अगर मैं लिख दूं टू एक्स प्लस में वाई बराबर जीरो और एक लिख दूं फोर एक्स प्लस वाई बराबर में जीरो, यहाँ देखो फोर एक्स प्लस क्या ले लें हम लोग, ले लेते हैं four x plus two y लेना होगा ना, four x plus two y. देख लो यहाँ ए का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो आ जाएगा, चार माइनस चार जीरो आ जाएगा, है ना। और ये आपका समीकरण निकाय होमोजीनियस भी है, तो समीकरण निकाय होमोजीनियस भी है और ए का डिटर्मिनेंट वैल्यू यहाँ जीरो आ रहा है, तब इसके कैसे हल होंगे? अनंत हल होंगे। आप दसवां क्लास में ही पढ़े हैं कि अनुपात समान आ जाए, देख लो two by four one by two one by two, तभी इसके अनंत हल होंगे। और ऐसे भी आपको पता चला है कि अनंत हल होंगे, समझ गया ना, क्लियर हो गया। तो ये दो कंडीशन इसके लिए आ गए होमोजीनियस के लिए। एक और चीज बहुत ही जरूरी, ज्यादा ध्यान देने वाली है, यदि होमोजीनियस रैखिक समीकरण निकाय के चरों की संख्या से समीकरणों की संख्या कम हो तो समीकरण निकाय अशून्य हल होते हैं। कहने का मतलब कि जैसे मान लो मैं दे देता हूँ two x plus three y plus z बराबर जीरो, एक देता हूँ three x plus y minus का फोर जेड बराबर जीरो, तो ये होमोजीनियस तो है, होमोजीनियस रैखिक समीकरण है, लेकिन इसमें क्या देख रहे हैं कि चरों की संख्या जो है समीकरणों की संख्या से कम है। चरों की संख्या जो है, चरों की संख्या से समीकरणों की संख्या कम है, है ना। चर इसमें तीन है, एक्स वाई जेड, और समीकरण दो ही है। तो वही कह रहा है कि चरों की संख्या से समीकरणों की संख्या कम है तो समीकरण निकाय के अशून्य हल होंगे। यानी कहने का मतलब यहाँ x zero y zero z zero नहीं हो सकता है, x zero y zero z zero ये सब नहीं हो सकता है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। क्लियर हो गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सारे कंडीशन आपको ध्यान में रखने होंगे, बहुत ही ज्यादा जरूरी है। इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखना, अच्छे से समझना, तभी आप क्वेश्चन बना पाओगे। तो यहां से हमें क्लियर हो गया कि अगर मान लो समीकरण दिए गए हो आगे चल के a one x b one y बराबर में सी वन, दूसरा ए टू एक्स, दो चर वाला ही लेके समझते हैं, बी टू वाई बराबर में सी टू। अच्छा, तो यहाँ ए को किसको मानना होगा, मान लेना होगा यहाँ पे ए बराबर में a one b one a two b two, x बराबर मानना होगा एक्स वाई, और और बी बराबर मान लेना होगा c one c two, c one c two. और इसके बाद आपको जो फॉर्मूला बताए थे x बराबर a इनवर्स b, यानी कि a का इनवर्स निकालना आपको आ, आता ही है, और जो आएगा उसमें b से गुना कर देंगे। लेकिन यह निकालने से पहले हमें ध्यान देना होगा पहले कि यह समीकरण होमोजीनियस है या नहीं है।
फिर उसके बाद ए का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो के बराबर है या नहीं है। अगर ए का डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो हो रहा है तब एडजॉइंट ऑफ ए में बी से गुना करने पे जीरो आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो जितने भी आपको कंडीशन समझाए हैं वो सब कुछ ध्यान में रखने के बाद ही हम लोग यहाँ फॉर्मूला लगाएंगे, ठीक है। तो वीडियो को ध्यान से देखना, चैप्टर को अच्छे से समझना, तभी आपका भला हो पाएगा यार। ऐसा नहीं है आपके टीचर जो है दो चार क्वेश्चन बता देते हैं, रूल कंसेप्ट कुछ नहीं, भाड़ में जाओ, उससे कोई मतलब नहीं बनता है। चार क्वेश्चन बता दिए उससे आपकी पढ़ाई नहीं होगी। चैप्टर को समझना होता है, चैप्टर के बारे में डीपली जानना होता है, तभी जाके आप क्वेश्चन बना पाओगे। तो यार कोई कंसेप्ट नाम का चीज होता है, बिना कंसेप्ट लिए क्वेश्चन बनाने से क्या फायदा यार। लाइफ का मतलब maths का कोई महत्व ही नहीं रह जाता है बिना आप लोग बिना कंसेप्ट के कुछ देखोगे। और ऐसे ही मैं देखता हूँ अधिकतर टीचर ऐसे ही आपको बताते हैं, तो उन सब टीचरों से दूर रहिए। आप अगर टीचर हैं, पढ़ रहे हैं तो अच्छे से पढ़िए, बच्चे को अच्छे से नॉलेज दीजिए ताकि उनको भी लगे यार कि मैं कुछ पढ़ रहा हूँ, कुछ समझ रहा हूँ। ऐसे ही बहुत लोगों को मैंने देख रखा है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो को एंड करते हैं, ज़्यादा भाषण की जरूरत है नहीं, पढ़ाई पे ध्यान दो आप लोग।